तो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में स्वागत है। और आज का वीडियो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, खासकर जो लोग क्रिप्टो करेंसी या बिटकॉइन में काम करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स आप में से बहुत सारे लोगों की यहाँ पर रिक्वेस्ट आई है कि एक प्रॉपर वीडियो Ethereum coin के ऊपर बनाया जाए। जैसा कि आपको पता है कि आप सभी लोगों की रिक्वेस्ट पर मैंने पिछला वीडियो रिप्पल coin के बारे में बनाया था। अगर आपने अभी तक रिप्पल coin वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उस प्रोजेक्ट के बारे में ज़रूर देख लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे, आप सभी लोगों के मन में दिमाग में एक बात ज़रूर आ रही होगी कि क्या इस समय Ethereum coin में investment करना चाहिए, क्या इस समय Ethereum coin में निवेश करने का एक अच्छा मौका है, क्या इस समय Ethereum coin में investment करने से बहुत ज़्यादा हमें फ़ायदा मिल जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। भूल कर भी गलती मत करना, इस समय Ethereum coin में अभी investment नहीं करना है। रीजन जानना चाहेंगे आप तो बने रहिए हमारे साथ और पूरा वीडियो को एंड तक देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे हम कि कोई भी प्रोजेक्ट होता है, सबसे इंपॉर्टेंट मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि उसकी रैंक डिसाइड करती है कि ये प्रोजेक्ट कैसा है। अगर हम Ethereum की बात करें तो नंबर टू का प्रोजेक्ट है, दूसरे नंबर पर ये प्रोजेक्ट बिलोंग करता है। इसका मतलब कहीं ना कहीं पूरी वर्ल्ड वाइड जितने भी क्रिप्टो करेंसी के यूजर्स हैं, इसका नाम सब लोगों ने सुना होगा और ये बहुत ही फेमस क्रिप्टो करेंसी है पूरे वर्ल्ड में। तो इसलिए प्रोजेक्ट तो बहुत ही दमदार है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे जो दूसरे नंबर की बात होती है सबसे इंपॉर्टेंट किसी भी प्रोजेक्ट के लिए, कि वो कौन-कौन से एक्सचेंजों पर लिस्टेड है। मतलब क्या दुनिया के जितने भी क्रिप्टो करेंसी के एक्सचेंज हैं मैक्सिमम Ether coin लिस्टेड है? जी हाँ, जितने भी क्रिप्टो करेंसी के एक्सचेंजेज हैं मैक्सिमम हर एक एक्सचेंज पर Ethereum coin लिस्टेड है। और जब coin लिस्टेड है हर जगह तो इसका मतलब हर जगह ट्रेडिंग होती होगी और उसका वॉल्यूम होता होगा, और उसके चलते क्या होता है, प्राइस में अच्छा खासा एक फ्लक्चुएशन दिखता है। और इससे क्या होता है कि मार्केट में जितने भी क्रिप्टो करेंसी के एक्सचेंज हैं उनके कहीं ना कहीं क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज के यूजर्स होंगे और वो सभी लोग इस coin में ट्रेड कर रहे होंगे। तो ये थी बात रैंक और एक्सचेंज के लिस्टिंग की। अब हम यहां पर बात करेंगे कि आखिर सीक्रेट्स इसके क्या हैं। Ethereum coin के मेन यहां पर जो सीक्रेट हैं वो मैं आपको बताता हूं। सबसे बड़ा यहां पर सीक्रेट ये है, सबसे ज्यादा इसमें क्या होता है, Ethereum और रिप्पल हमेशा इसकी टक्कर होती है सेकंड रैंक के लिए। कभी Ether टू नंबर पे जाता है, कभी रिप्पल टू नंबर पे जाता है।
दूसरा जो सीक्रेट है कि ईथर जो coin है वो पूरे मार्केट में बहुत ही ज़्यादा सॉलिड प्रोजेक्ट है, बहुत ही दमदार प्रोजेक्ट है। उसका रीजन मैं आपको अभी बताऊंगा। और उसके बाद में अगर बिटकॉइन की बात करें तो पूरे वर्ल्ड में बिटकॉइन तो फेमस ही है, बिटकॉइन तो क्रिप्टो करेंसी में राजा है ही है, लेकिन अगर बिटकॉइन के बाद में कोई क्रिप्टो करेंसी आती है तो वो है ईथर। इसको प्यार से लोग ईथर भी बोलते हैं। तो जो Ethereum है ये पूरी वर्ल्ड वाइड बहुत ही ज़्यादा फेमस क्रिप्टो करेंसी है। अब हम इसकी बात करेंगे कि क्या इसके यूज केसेस हैं। सबसे बड़ा इसका जो यूज केस है ना Ethereum coin का, E R C twenty based token, इसकी जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत ही ज़्यादा पूरी वर्ल्ड वाइड फेमस है, बहुत ही ज़्यादा कंपनियों में इसकी डिमांड है, बहुत ही ज़्यादा इसके यूज हो रहे हैं। अब हम यहाँ पर बात करेंगे Ethereum जो coin है, अगर आपके मन में एक डाउट अभी भी होगा कि क्या ये coin कभी स्कैम हो सकता है, क्या ये coin अभी प्रोजेक्ट में दम है कि नहीं, स्कैम हो सकता है कि नहीं, बेकार है, आपके मन में दिमाग में ये चीज़ें आ रही होंगी। तो मैं आपको बताऊं फ्रेंड्स, ये प्रोजेक्ट जो है अभी के अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छा है, पूरी वर्ल्ड वाइड फेमस है। इसको चाहे आप टेक्निकली देखें या फिर फंडामेंटली देखें, बहुत ही स्ट्रांग प्रोजेक्ट है। लेकिन अगर Ethereum coin यहां पर स्कैम हो गया तो क्या होगा, सबसे बड़ा सवाल। यहां पर अगर Ethereum coin स्कैम हो गया या कुछ भी इसके साथ में भला बुरा हो जाता है, हालांकि होगा नहीं, लेकिन अगर कुछ हो गया तो सबसे बड़ी समस्या जानते हैं कहां पर आने वाली है, ऑल्ट coin के ऊपर। क्यों? क्योंकि मार्केट में 4000 ऑल्ट coin है और 95% जो वो प्रोजेक्ट हैं सभी Ethereum बेस्ड टेक्नोलॉजी पर हैं, E R C twenty based सभी टोकन हैं। तो आप खुद सोचिए कि अगर Ethereum coin डूब गया या कुछ बात आती है तो सारे के सारे ऑल्ट coin खत्म हो जाएंगे। इसका मतलब क्या, ऑल्ट coin भी खत्म हो गया, ईथर भी खत्म हो गया, बचा क्या, बिटकॉइन। दो चार पांच परसेंट और भी ऑल्ट coin है, नियो है, और भी कई सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं, लेकिन आप सोचिए कि ये बहुत गलत हो जाएगा। इसलिए Ethereum coin की डिमांड बहुत ही ज़्यादा है मार्केट में। इसका जो टेक्नोलॉजी यूज होता है इसमें ईथर का यूज होता है, इसकी जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियों में यूज होता है। मतलब कहने का ये है कि 90% यहाँ पर जो ऑल्ट coin है, 95% जो ऑल्ट कॉइन्स हैं वो सभी के सभी Ethereum पर बेस्ड हैं, उस पर डिपेंड हैं। तो कहीं ना कहीं आप सोचिए इतना बड़ा प्रोजेक्ट पूरी वर्ल्ड वाइड फेमस और मैक्सिमम ऑल्ट coin इसके ऊपर डिपेंड हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा लोगों का भरोसा है इस coin पर। तो इसलिए ये coin हमें एक अच्छा फ़ायदा दे सकता है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे अच्छा फ़ायदा दे सकता है अच्छा फायदा देता भी है और दिया भी है। रीजन उसका मैं बता रहा हूं आपको। अभी हमने यहां पर सबसे बड़े सवाल आप लोगों के साथ में रखे थे कि क्या अभी Ethereum coin में investment करना चाहिए, क्या अभी Ethereum coin को बाई करना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। उसका रीजन मैं आपको बताता हूं। रीजन सबसे बड़ा यह है कि आप कोई भी शॉपिंग करते हैं, कोई भी प्रोजेक्ट में investment करते हैं, कोई भी कपड़े खरीदते हैं, शूज खरीदते हैं, कार खरीदते हैं, फ्लैट खरीदते हैं, मकान खरीदते हैं, कुछ भी खरीदते हैं, तो आपके मन में सबसे पहले एक क्वेश्चन आता है कि काश ये प्रोजेक्ट हमें, ये प्रोडक्ट हमें सस्ता मिल जाता। तो क्या Ethereum के लिए वेट नहीं करेंगे? इसके लिए भी तो वेट करना चाहिए, सस्ते में लेना चाहिए। तो मैं आपको बताऊं, अभी Ethereum में बिल्कुल भी investment नहीं करना है। अगर इसकी हम करंट प्राइस की बात करें तो 170 डॉलर के अराउंड में है, मतलब 170 डॉलर पर है। अब मैं आपको बताता हूं यहां पर क्या करना है। अगर आप बाई करना चाहते हैं तो इसको 120 के रेंज में बाई कीजिएगा, 120, 130, 140 डॉलर के आसपास में, इवन 110 डॉलर पर। याद है आप लोगों को पिछली बार जब वीडियो बनाया था Ethereum coin के ऊपर 95 डॉलर का था और मार्केट में क्या हो गया था, लोगों ने इतना ज़्यादा इसके ऊपर मतलब स्कैम, फ्रॉड, ये सारी चीज़ें इतना ज़्यादा मार्केट में निगेटिविटी इसकी आ चुकी थी कि लोग डर गए थे। Ethereum coin स्कैम के ऊपर वीडियो बनने लगे थे। तो मैंने टाइटल क्या डाला था कि is Ethereum coin going to zero. आज भी वो वीडियो पड़ा हुआ है पिछले साल जब 90 डॉलर का था, वहां से क्या हुआ 250 डॉलर तक गया था। अगेन मौका मिला, 120 डॉलर तक आया, अगेन हमने री एंट्री करवाई और अगेन ये 170 डॉलर पर है अभी। अभी इसमें अगर आप investment करना चाहते हैं तो नहीं करना। अगर आप investment करना चाहते हैं तो 120 डॉलर पर करना, 130 डॉलर पर करना, 140 डॉलर पर करना, और हो सकता है 100 डॉलर पर भी मिल जाए। तो इसलिए अभी इसमें बिल्कुल भी investment नहीं करना है। अब हम बात करेंगे कि क्या Ethereum coin को अभी सेल करना चाहिए। यस, ऑलरेडी मैं टेलीग्राम चैनल पे एग्जिट करवा चुका हूं 170 प्लस डॉलर पर। मतलब अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं, अगर आप क्रिप्टो करेंसी में ट्रेड करते हैं, Ethereum coin में ट्रेड करते हैं, तो ये हमारा एग्जिट पॉइंट है। एग्जिट पॉइंट मतलब आप कोई भी ट्रेड करते हैं, अगर आप एंट्री नहीं लेंगे, एग्जिट नहीं करेंगे तो आपको प्रॉफिट कैसे मिलेगा? इसलिए मैं हमेशा ट्रेडिंग करवाता हूं। तो टेलीग्राम चैनल पे ऑलरेडी हमने 170 प्लस डॉलर पे एग्जिट करवा दिया है। आप लोग पार्ट्स में इसको यहां पर एग्जिट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू you. 170 डॉलर जो है, 180 डॉलर जो है, ये इसका सेलिंग जोन है। यहां पर आप एग्जिट कर सकते हैं और अगेन इसको री एंट्री यहां पर कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊं, यहां पर एग्जिट कर जाना है। और क्या इस coin को अभी होल्ड करना चाहिए जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हैं? बिल्कुल, इस coin में कोई संदेश ही नहीं है, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अगर अगर आप Ether coin में ट्रेड करना चाहते हैं तो ऊपर जाए तो सेल कीजिए। मान लेते हैं हम एग्जांपल के लिए कि आपने 10 Ethereum खरीद करके 2025 के लिए होल्ड किया है, बहुत अच्छी बात है, लॉन्ग टर्म आप इन्वेस्टर में। लेकिन अब आप खुद सोचिए कि जैसे अभी 30% का प्रॉफिट हुआ है, 125-30 डॉलर से 170 डॉलर गया, तो मतलब 30% का यहां पर पंप हुआ। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, 170 डॉलर पे, 80 डॉलर पे, 75 डॉलर पे यहां पर क्या करते हैं, सेल करते हैं पार्ट्स में, और उसके बाद जब नीचे आए तो अगेन इसको बाई कर लीजिएगा। तो क्या होगा, आपका जो 10 Ethereum 2025 के लिए होल्ड किया है ना, वो क्या हो जाएगा, 10 से 15 Ethereum हो जाएंगे। अगेन इसको क्या कीजिएगा, जब ऊपर जाएगा तब सेल कीजिएगा, जब नीचे आए तो फिर अगेन बाई कीजिएगा। 10 Ethereum का जो आपका यहां पर 2025 के लिए होल्ड किया है वो 100 Ethereum से ज्यादा हो जाएगा। लेकिन होगा कब, कैसे होगा ये Ethereum ज्यादा? अगर आपको नॉलेज है, एक्सपीरियंस है, क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग आती है तभी ये चीज करिएगा, नहीं आती है तो बिल्कुल भी मत करिएगा। और अगर आप ट्रेडिंग करते हैं, जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, एंट्री एग्जिट सब कुछ करना चाहते हैं, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, क्योंकि वहां पर हम सभी प्रोजेक्ट के एग्जिट एंट्री करवाते रहते हैं और ट्रेडिंग करवाते रहते हैं, प्रॉफिट करवाते रहते हैं। तो ये था आज का ये टोटल वीडियो Ethereum coin के ऊपर। लेकिन अभी एक चीज बाकी है, आप सभी लोगों के दिमाग में एक चीज चल रही होगी कि आखिर Ethereum प्राइस, इसका प्राइस प्रेडिक्शन क्या हो सकता है 2020 में। तो मैं आपको बताऊं, ये 2020 में अगर बिटकॉइन 10-15 हजार डॉलर जाता है, अभी तो 9000 के आसपास चल ही रहा है बिटकॉइन, अगर 10,000 के डॉलर के पार जाता है तो और 15,000 तक जाता है बिटकॉइन, हो सकता है चला जाए क्योंकि हाफिंग भी है अभी। तो जब ये बिटकॉइन जाएगा ऊपर तभी ये Ether भी जाएगा, तो आपको 300-400 डॉलर इजिली आपको दिख सकता है Ethereum. लेकिन अब बहुत सारे लोगों के मन में क्वेश्चन है कि क्या Ethereum coin 2000 डॉलर तक जाएगा? रीजन उसका मैं बताता हूं आपको। पिछला बुल रन सब लोगों को याद होगा, 2017 जनवरी मंथ, सीधे Ethereum coin 100-200 डॉलर से 1400 डॉलर तक गया था। कोई नहीं सोच रहा था कि 1000 डॉलर भी जाएगा, लेकिन गया। क्यों? क्योंकि क्रिप्टो करेंसी है, अनएक्सपेक्टेड पंप होता है। तो उस तरीके से अगर हम बात करें यहाँ पर, अगर बिटकॉइन यहाँ पर 20-25 हजार डॉलर चला जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोग इसको एनालाइज कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, अगर बुल रन आ गया अच्छे से और यहाँ पर बिटकॉइन बहुत ही ज़्यादा चला गया पचास हज़ार डॉलर, पच्चीस हज़ार डॉलर इस तरीके से, तो आपको Ethereum coin दो हज़ार तीन हज़ार डॉलर पर इजीली दिख सकता है। इजीली, इजीली मतलब यहाँ पर बहुत आसानी से। इसका रीजन ये है कि बहुत ही ज़्यादा फेमस क्रिप्टो करेंसी है, लोग इसमें इन्वेस्टमेंट बहुत ही ज़्यादा कर रहे हैं, तो इसलिए Ethereum coin भी 2000 डॉलर तक टच कर सकता है। लेकिन कब? जब बिटकॉइन पच्चीस हज़ार डॉलर या पचास हज़ार डॉलर फ्यूचर में होगा।
तो ये था फ्रेंड्स आज का पूरा रिव्यू ईथर coin के ऊपर। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, आप कौन से coin के ऊपर, कौन से प्रोजेक्ट के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो ज़रूर कर लीजिए। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए take care, best of luck, have a nice day.